आज जो हम लोग कहानी पढ़ने जा रहे हैं ना, इस कहानी में रिश्तों की गहराई है, श्रम के प्रति सम्मान की भावना है, यानी कि श्रम, मेहनत के प्रति सम्मान होना चाहिए, श्रम के प्रति सम्मान की भावना है, रिश्तों की गहराई है और मनुष्य की पक्षधरता है, यानी कि इंसानियत, मनुष्य की मनुष्यता इस चैप्टर में, इस कहानी में उजागर की गई है। कहानी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। ठेस, ठेस का मतलब आप लोग, मतलब ज़्यादातर गांव देहात में लोग समझते हैं कि कहीं जाते वक्त चोट लग गया उसी को ठेस लगना कहते हैं, कि मैं जा रहा था तो ठेस लग गया तो गिर गया, तो ठेस चोट लगने को गांव के लोग समझते हैं। लेकिन यहाँ पर ठेस लगने का अर्थ वो वाला ठेस लगना नहीं है, बल्कि ठेस लगने का अर्थ है कि दुख लगना, किसी बात से, किसी दूसरे की बात से अगर आपके मन को, दिल को चोट लगी, दुख लगी, उसका मतलब होता है ठेस लगना। तो इस चैप्टर में किसको किस तरह की ठेस लगी, फिर उसने क्या किया, पूरी कहानी क्या है, ये हर एक चीज़ आप लोग जानेंगे। कहानी और वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, इसीलिए अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा। So now without any delay let's go to start. तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास का non hindi पढ़ने जा रहे हैं। चैप्टर नंबर सेवन, नाम है ठेस, जो कि एक कहानी है और इस चैप्टर के लेखक हैं फणीश्वर नाथ रेणु। और इस चैप्टर के जो मेन कैरेक्टर, मतलब मरकज़ी किरदार उर्दू में कहा जाता है, प्रमुख पात्र को, प्रमुख पात्र मतलब जिस पर ये कहानी लिखी गई है वो है सिरचन। प्रमुख पात्र को उर्दू में कहा जाता है मरकज़ी किरदार और इंग्लिश में कहा जाता है मेन कैरेक्टर। ठीक है, तो इस चैप्टर के प्रमुख पात्र कौन है? सिरचन नाम के एक कलाकार रहते हैं और इसमें कलाकार की मन की विशिष्टता का भी वर्णन किया गया है। एक कलाकार की सोच किस तरह होती है, क्या कलाकार का मन एक कल, मतलब कला के प्रति ही फिसलता है, ये पूरी कहानी आप लोग जानेंगे। तो चलिए फटाफट मैं पूरी कहानी आप लोगों को बताती हूँ, पढ़ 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 कर एक एक लाइन बुक में हाथ में ले रही हूँ और बुक में जिस तरह लिखाया गया है उसी तरह पढ़ पढ़ के मैं आप लोगों को समझाऊंगी। देखिए बुक, बुक जो है ना हाथ में लेकर और हर एक लाइन को पढ़कर समझाने से दो फ़ायदा है। पहला फ़ायदा ये कि इस चैप्टर में हर एक पॉइंट, जो भी पॉइंट इस चैप्टर में छोटा से छोटा और बड़ा से बड़ा पॉइंट, हर एक पॉइंट अगर मैं पढ़कर समझाती हूँ ना तो हर एक पॉइंट आप लोगों को समझ में आएगा और एक भी पॉइंट छूटेगा नहीं। ये पहला फ़ायदा। अगर मैं साइड में रखकर और इसी तरह बताने लगी तो हो सकता है कि एक दो पॉइंट छूट जाए बुक से, लेकिन अगर मैं हर एक एक लाइन को पढ़कर बताऊंगी ना तो एक भी इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं छूटेगा। छोटे से छोटा आप बात भी सुन पाएंगे, समझ पाएंगे। ठीक है, और दूसरा फ़ायदा ये है कि अगर आप लोगों के पास बुक नहीं भी है ना तो मैं पढ़ रही हूँ तो समझिए कि आप लोगों के पास बुक है, मतलब सुन सकते हैं, समझ सकते हैं। बुक नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग मैं पढ़ रही हूँ तो सुन लीजिए और पूरे चैप्टर को समझ लीजिए, पूरी कहानी को समझ लीजिए। तो ये दो फ़ायदा है कि एक भी पॉइंट नहीं छूटेगा इस चैप्टर से। मैं हर एक लाइन को पढ़ूंगी तो एक भी पॉइंट नहीं छूटेगा, हर एक पॉइंट। और जब आप लोग हर एक पॉइंट को पढ़ लेंगे, एक भी पॉइंट छूटेगा नहीं, तो इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन छूटेगा भी नहीं, एक भी क्वेश्चन आप लोग छोड़ कर नहीं आएंगे। ठीक है, और दूसरा फ़ायदा, अगर आप लोग के पास बुक नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आप लोग पढ़ लीजिए, मैं पढ़कर आप लोग सुन लीजिए। ठीक है, तो लोक मन के मर्मज्ञ कलाकार फणीश्वर नाथ रेणु की ठेस कहानी में मिथिलांचल की लोक संस्कृति का प्रभावी वर्णन किया गया है। देखिए, इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि हर एक एक पॉइंट को पढ़कर बताऊंगी ना तो एक भी पॉइंट छूटेगा नहीं। इस चैप्टर में ये जो कहानी है इसमें कहाँ की संस्कृति का वर्णन किया गया है, जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो लिखते भी मैं चली जा रही हूँ बोर्ड पर। मिथिलांचल की, मिथिलांचल की लोक संस्कृति का वर्णन किया गया है इस कहानी में, मिथिलांचल की लोक संस्कृति का, ठीक है, संस्कृति, संस्कृति नहीं संस्कृति, ठीक है। तो क्वेश्चन यहाँ से पता है किस किस तरह से पूछता है कि ठेस कहानी में कहाँ की संस्कृति का वर्णन किया गया है, ऑप्शन में दिया रहेगा मिथिलांचल लोक संस्कृति, आप लोग टिक कर दीजिएगा। यह कहानी कलाकार के मन की विशिष्टताओं का मार्मिक वर्णन करती है। ये जो कहानी है ये एक कलाकार की मन की विशिष्टताओं का मार्मिक वर्णन करती है, यानी कि एक कलाकार किस तरह से सोचता है, उसका मन कैसा होता है, पवित्रता कैसी होती है, ये हर एक चीज़ मतलब कलाकार की मन की विशेषताओं का वर्णन करती है ये कहानी। और श्रम के प्रति सम्मान की भावना, रिश्तों की गहराई, मनुष्य की पक्षधरता के समझने में पाठ का महत्वपूर्ण योगदान है। इसमें आप लोग रिश्तों की गहराई समझेंगे, श्रम के प्रति सम्मान होना चाहिए, इस भावना को आप लोग समझेंगे, और मनुष्य के अंदर मनुष्यता होनी चाहिए, मनुष्यता की पक्षधरता होनी चाहिए, ये भी मतलब ये हर एक चीज़ आप लोग समझेंगे इस पाठ के माध्यम से, इस चैप्टर के माध्यम से, ठीक है। आज आंचलिक कहानी की खूबसूरती घटना एवं संवेदना की दृष्टि से भी कहानी उल्लेखनीय है, ठीक है। इसकी खूबसूरती मतलब ये और भी ज़्यादा प्रचलित हो गई क्योंकि ये इतना खूबसूरत तरीके से लिखा भी गया है ना। चलिए अब मैं पढ़ती हूँ पूरी कहानी, स्टार्टिंग से मैं पढ़ रही हूँ और आप लोग ध्यान से सुनिए और कहानी को समझिए, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। किसको किस तरह ठेस लगता है और वो क्या करता है ये समझिएगा ध्यान से, इसीलिए इस चैप्टर का नाम ठेस रखा गया है। खेती बाड़ी के समय गाँव के किसान सिरचन की गिनती नहीं करते हैं। क्या बोल रहे हैं इस चैप्टर को ऐसे लिखे है ना फणीश्वर नाथ रेणु, जैसे कि वो खुद बोल रहे हो और ऐसा लग रहा है कि ये सच रियल की घटना है, सच्ची कहानी है उस तरह। फणीश्वर नाथ रेणु सच की कहानी लग रहा है बता रहे हैं उस तरह। तो खेती बाड़ी के समय गांव के किसान सिरचन की गिनती नहीं करते। सिरचन क्या है? सिरचन इस चैप्टर का प्रमुख पात्र है, याद रखिएगा, मेन कैरेक्टर जिस पर यह कहानी लिखी गई है। तो खेती बाड़ी के समय गांव के जितने भी किसान हैं ना, सिरचन की गिनती नहीं करते थे। लोग उसको बेकार ही नहीं बल्कि बेगार समझते थे। सिरचन को लोग क्या समझते थे? बेकार ही नहीं बल्कि बेगार समझते थे। इसलिए खेत खलिहान की मजदूरी के लिए कोई नहीं बुलाने जाता सिरचन को। क्या होगा उसको बुलाकर? दूसरे मजदूर खेत पहुंचकर एक तिहाई काम कर चुके होंगे तब कहीं सिरचन राय हाथ में खुरपी डुलाता हुआ दिखाई देगा, दिखाई पड़ेगा, पगडंडी पर तौल तौल कर पांव रखता हुआ धीरे धीरे। दूसरे किसान जब खेत में पहुंचकर एक तिहाई काम कर चुके होते तब सिरचन दिखाई देता, क्या हाथ में खुरपी डुलाता हुआ, पगडंडी पर तौल तौल कर पांव रखकर आता हुआ, यानी कि रास्तों पर तौल तौल कर धीरे धीरे चलता हुआ आता हुआ दिखाई देता। मुफ्त में मजदूरी देनी हो तो और बात है, अगर मुफ्त में मजदूरी देना है तब बुला लीजिए सिरचन को, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अभी आज का प्रेजेंट की बात हो रही है, ये पहले की बात थी कि खेती बाड़ी के समय गांव के किसान सिरचन को नहीं बुलाया करते थे, ये बहुत साल पहले की बात थी। लेकिन अब प्रेजेंट की बात देखिए, आज सिरचन को मुफ्त मुफ्तखोर, कामचोर या चटोर कह ले कोई ज़रा। एक समय था जबकि उसकी मड़ैया के पास बड़े बड़े बाबू लोगों की सवारियां बंधी रहती थी, उसे लोग पूछते ही नहीं थे, उसकी खुशामद भी करते थे। ठीक है, यहाँ पर बोला जा रहा है कि एक समय ऐसा था जब लोगों, जब सिरचन के मड़ई, मड़ैया, हाँ मड़ई, मड़ई या फिर मड़ैया बोलिए, गांव के, गांव देहात में लोग मड़ई ही ना बोलते हैं, तो वही बोला जा रहा है कि एक समय ऐसा था जब सिरचन की मड़ई के पास बड़े बड़े बाबू लोग की सवारियां बंधी रहती थी और उसे लोग पूछते भी नहीं थे, मतलब सिरचन को नहीं लोग पूछते थे, ये पास्ट की बात थी। लेकिन अब ऐसा वक्त आ गया है, आज सिरचन को कोई मुफ्तखोर, कामचोर या चटोर कह ले कोई, कोई नहीं कह सकता, क्योंकि आज जो सिरचन है वो डेवलप हो चुका है। अरे सिरचन भाई, अब तो तुम्हारे ही हाथ में यह कारीगरी रह गई है सारे इलाके में, एक दिन का समय निकाल कर चलो, कल बड़े भैया की चिट्ठी आई है शहर से, सिरचन से एक जोड़ा चीक बनवा कर भेज दो। ठीक है, सिरचन जो है ना अब ये अपना पर्सनालिटी, व्यक्तित्व लोगों के सामने बदल चुका है। मतलब अब जो है ना लोग सिरचन को सिरचन भाई कहकर बुलाते हैं और कहते हैं कि अब तो तुम्हारे हाथ ही में सब कुछ है, मतलब ये कारीगरी तुम्हारे हाथ ही में रह गई है सारे इलाके में, एक दिन का समय निकाल कर मेरे घर चल चलो। अब सभी लोग सिरचन को अपने घर बुलाते हैं। क्यों? क्योंकि सिरचन जो है ना एक कलाकार रहता है। ये क्या बनाता है, पहले के ज़माने में वो नहीं होता था, पर्दा वगैरह बनाया जाता था, लकड़ी को काट काट कर, बांस आता था उसको काट काट कर लकड़ी बनाओ, फिर चटाई बनाओ। देखिए अभी भी बनाया जाता है गांव देहात में, बहुत सारी औरतें आजकल बनाती हैं दौरी वगैरह, गांव देहात में होता है ना दौरी बनाना, वो पर्दा बनाना, ऊन का तरह तरह का डिज़ाइन, चांदनी बनाना बेड पर का, तो जो भी था जैसे भी था, तो उसी तरह का कलाकार सिरचन था जो कि बोल सकते हैं वो पर्दा वगैरह बनाता था, चटाई वगैरह बनाता था। तो वही बनवाने के लिए लोग जो है ना अपने अपने घर बुलाया करते थे और उस गांव में सिरचन ही ऐसा था जो ये काम करता था, ये कलाकारी का काम करता था, मतलब पर्दा वगैरह बनाना, चिक वगैरह बनाना, चटाई वगैरह बनाना, ये सब का काम सिर्फ सिरचन करता था। और इस इसके हाथ में जादू था, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बनाता था ये। ठीक है, तो इसीलिए सभी लोग अपने अपने घर बुलाते थे वो सारा काम करवाने के लिए, मतलब कि कलाकारी करवाने के लिए, वो सारा घर में पर्दा वगैरह लगाना था तो पर्दा बनवाने के लिए, चटाई वगैरह बनवाने के लिए। और उसके बदले में सिरचन जो है ना उनसे पैसा नहीं लेता था, बल्कि खूब सारा खाना खाने के लिए मतलब मांगता था कि हमें पैसा मत दीजिए, मैं काम करूँगा आपके यहाँ, ठीक है, आपको जो चाहिए बना कर दूँगा, लेकिन उसके बदले में मुझे मजदूरी नहीं चाहिए, पैसा नहीं चाहिए, हमें चाहिए खाना, आप हमें भरपेट खिला दो, बस बात ख़त्म। ठीक है, तो यहाँ पर मुझे याद है, कौन बोल रहे हैं, फणीश्वरनाथ रेणु, यानी कि लेखक बोल रहे हैं कि मुझे याद है मेरी माँ जब कभी सिरचन को बुलाने के लिए कहती, मैं पहले ही पूछ लेता कि भोग क्या क्या लगेगा। मुझे याद है कि माँ जब भी भी सिरचन को बुलाने के लिए कहती कि जाओ सिरचन को बुला कर लाओ, ठीक है, ये सब चिक वगैरह बनाना है, बनवाना है उस उससे, तो मैं पहले ही पूछ लेता कि भोग क्या क्या लगेगा, क्या क्या उसको खिलाओगी।
माँ हंस कर कहती, जा जा बेचारा मेरे काम में पूजा भोग की बात नहीं उठाता। ब्राह्मण टोली के पंचानन चौधरी के छोटे लड़के को एक बार मेरे सामने ही बेपानी कर दिया था सिरचन ने। तुम्हारी भाभी नाखून से खाट कर तरकारी परोसती है और इमली का रस डालकर कढ़ी तो हम कहाँ कुम्हारों की घरवाली बनाती है, तुम्हारी भाभी ने कहाँ से सीखा। देखिए एक बार जो है ना, मैं आप लोग को बताई ना कि सिरचन कलाकार था और कलाकारी का काम करने के लिए जाता था। सभी लोग अपने अपने घर बुलाते थे बुलाते थे चीक वगैरह, पर्दा वगैरह और चटाई वगैरह बनाने के लिए, ठीक है। तो जाता था और ये पैसा नहीं लेता था उसके बदले, ये सिर्फ खाना खाता था। भर पेट खाना खिला दो, आराम से ये काम करेगा और फिर काम करके जितना भी इसको बनाना है बनाकर चला जाएगा, ठीक है। एक बार पंचानन चौधरी की, ब्राह्मण टोली के पंचानन चौधरी, ब्राह्मण टोली, ब्राह्मण ब्राह्मण, ठीक है, ब्राह्मण टोली के पंचानन चौधरी, याद रखिएगा, ब्राह्मण टोली के पंचानंद चौधरी के छोटे लड़के को एक बार मेरे सामने ही, लेखक बोल रहे हैं, ब्राह्मण टोली के पंचानंद चौधरी के छोटे लड़के को सिरचन जो है ना मेरे सामने ही बेपानी कर दिया था। क्योंकि जब गए थे ना, सिरचन गया था ब्राह्मण टोली के पंचानंद चौधरी के घर कलाकारी का काम करने, चीक वगैरह, चीक शीतल पाटी वगैरह बनाने के लिए, तो वहाँ पर सिरचन को खाना पसंद नहीं आया था। मतलब सिरचन के मन लायक खाना वो लोग नहीं दिए थे। एक तो बेचारा मेहनत करके बनाता है, पैसा नहीं लेता है, मजदूरी नहीं लेता है सिरचन, बस उसके बदले में खाना भरपेट इसको चाहिए। तो खाना भरपेट खिलाने में वो लोग कंजूसी कर दिया था पंचानंद चौधरी के घर वाले। तो वही एक दिन मिल गया था पंचानंद चौधरी का छोटा लड़का, तो सिरचन उस वक्त मौका नहीं गवाया और बेइज्जती कर दिया कि क्या भाई तुम्हारी भाभी नाखून से खाट खाट कर तरकोरी परसती हैं क्या, इमली का रस डालकर कढ़ी, वाह तुम्हारी भाभी ने ये सब कहाँ से सीखा है, इमली का रस डालकर कोई कढ़ी बनाता है, ये तरीका तुम्हारी भाभी ने कहाँ से सीखा है। बहुत ज़्यादा बेइज्जत किया था सिरचन पंचानन चौधरी के छोटे लड़के को, ठीक है। इसलिए सिरचन को बुलाने के पहले माँ से मैं पूछ लेता कि भोग क्या क्या लगेगा। मतलब जब भी माँ बोलती थी सिरचन को बुलाना है तो मैं पहले ही पूछ लेता कि बताओ भोग क्या क्या लगेगा। सिरचन को बुलाना आसान नहीं है, क्योंकि सिरचन आएगा काम करेगा तो भले मजदूरी नहीं लेता है, लेकिन उसको भरपेट खाना चाहिए, तो पहले ही बता दो, ठीक है। अब आगे देखिए, सिरचन को देखते ही माँ हुलस कर कहती, आओ सिरचन, और आज नेनू मत रही थी तो तुम्हारी याद आई। घी की, यानी कि घी की खखोरन, खखोरन को कहा जाता है डाढ़ी, घी की डाढ़ी के साथ चूड़ा तुमको बहुत पसंद है ना। और बड़ी बेटी ने ससुराल से संवाद भेजा है, उसकी ननद रूठी हुई है और मोती की शीतल पार्टी के लिए। यहाँ पर जो है फणीश्वरनाथ रेणु यानी कि लेखक की माँ जो है ना वो हुलस कर कहती सिरचन से, आओ सिरचन बैठो, आज मैं नैनू मत रही थी तो घी की खखोरन यानी कि दाढ़ी के साथ चूड़ा तुमको बहुत पसंद है ना, ये लो खा लो। और बड़ी बेटी ने, मेरी बड़ी बेटी ने ससुराल से संवाद भेजा है कि उसकी ननद रूठी हुई है मोती की शीतल पार्टी के लिए। शीतल पार्टी वही होता है, शीतल पार्टी चीक वगैरह, चटाई, पर्दा वगैरह वही बनाना था। तो इस तरह औरतों में बहुत ज़्यादा होता है, लड़की को जब शादी होता है या फिर शादी हो जाती है, ससुराल चली जाती है, वहाँ से पर्दा वगैरह बनाना, तकिया बना कर देना, चादर बना कर देना, ये सब चलते रहता है, ठीक है। तो सिरचन अपनी पनियाई जीभ को संभाल कर हंसता, घी की सौंधी सूंघ कर सु, सुगंध सूंघ कर ही आ रहा हूँ भाभी, नहीं तो शादी ब्याह के मौसम में दम मारने की छुट्टी कहाँ मिलती है, ठीक है। और सिरचन जाति का कारीगर है। यह एक मोती और पटेर की पटेर को हाथ में लेकर बड़े जतन से उसकी कुच्ची बनाता, फिर कुच्चियों को रंगने से लेकर सुतली सुतली उलझाने में पूरा दिन समाप्त। काम करते समय उसकी सामान्यता में जरा भी बाधा पड़ी कि गेहूं सांप की तरह फुफकार उठता, फिर किसी दूसरे से करवा लीजिए काम। सिरचन मुँहजोर है, काम चोर नहीं। देखिए यहाँ पर बोला जाता जैसे ही मतलब फणीश्वरनाथ बोल रहे हैं, मेरी माँ बुलाती थी कि ये लोग घी की खखोरन, हाँ घी की खखोरन है और मेरी ननद जो है, मतलब मेरी बेटी की ननद रूठी हुई है क्योंकि उसको शीतल पाटी चाहिए तो तुम बना दो। तो घी की खखुरन को देखकर और जितना भी सामान खाने के लिए रखी रहती थी मेरी माँ, उसको देखकर सिरचन के मुंह में पानी आ जाता था और पनियाई जीभ को संभाल कर हंस हंसता था और घी की सौंधी का सुगंध लेकर बोलता था ठीक है मैं आ रहा हूँ, और आकर काम करना स्टार्ट कर देता था। जितना भी सामान चाहिए था सब अपने साथ लेकर आता था, कुच्चियाँ वगैरह बनाता था, एक एक मोती और पटेर को हाथ में लेकर बड़े जतन के साथ कुच्ची बनाता, फिर सुतली उलझाने में पूरा दिन समाप्त। जो भी काम करना होता रहता था करता था। और काम करते समय अगर कोई उसको डिस्टर्ब किया, सिरचन को कोई भी डिस्टर्ब किया, तो फिर वो गेहूँ सांप की तरह फुफकार पड़ता था, यानी कि गेहूँ सांप की तरह क्या हो जाता है, गुस्सा हो जाता था और फिर बोलता था कि जाओ दूसरे से दूस, किसी दूसरे से करवा लेना काम, अब हम जा रहे हैं, नहीं करेंगे। सिरचन मुँहजोर था लेकिन कामचोर नहीं। मुँहजोर समझते हैं ना, मुँहजोर जो हमेशा बदमाशी करते रहता है उसी को। तो सिरचन मुँहजोर मुँहजोर था लेकिन कामचोर नहीं। बिना मजदूरी के पेट भर भात पर काम करने वाला कारीगर, बिना मजदूरी का काम करता था सिरचन। बस इसको पेट भर भात दे दो, यानी कि पेट भर खाना खिला दो। दूध में कोई मिठाई ना मिले कोई बात नहीं, किंतु बात में जरा भी झाल वह नहीं बर्दाश्त करता था। दूध में मिठाई नहीं दीजिए कोई बात नहीं, लेकिन बात में झाल हो सिरचन को बर्दाश्त नहीं होता था, ठीक है। सिरचन को लोग चटोर भी समझते हैं। तली भगारी हुई तरकारी, दही की कढ़ी, मलाई वाला दूध, इन सब का प्रबंध पहले कर लो, तब सिरचन को अपने घर बुलाओ। दुम हिलाता हुआ हाजिर हो जाएगा सिरचन। खाने पीने में चिकनाई की कमी हुई कि काम की सारी चिकनाई ख़त्म। अगर खाने पीने में चिकनाई की कमी हो गई तो फिर काम में भी, काम की भी सारी चिकनाई ख़त्म हो जाती थी, ठीक है। अधूरा रखकर उठ खड़ा होगा, आज तो अब अधकपाली दर्द से माथा टनटना रहा है, थोड़ा सा रह गया है, किसी दिन आकर पूरा कर दूंगा, किसी दिन मानो कभी नहीं। अगर आप अच्छा से खाना नहीं खिलाएं सिरचन को, अगर आप अपने घर बुला लिया और उसको अच्छा से नहीं खिलाएं, मतलब खाने पीने में चिकनाई की कमी रह गई, तो फिर काम की सारी चिकनाई ख़त्म हो जाती थी। सिरचन जो है ना बहाना करके उठता था कि मेरा सर अधकपाली दर्द से माथा टनटना रहा है, सर बहुत ज़्यादा दर्द कर रहा है, मैं जा रहा हूँ और किसी और दिन आकर ये सारा काम पूरा कर दूँगा, और अधूरा ही काम छोड़कर चला जाता था। कभी किसी दिन आकर पूरा कर दूंगा मतलब किसी दिन मतलब कभी नहीं, वो भाग चला जाता था सिर्फ खाना में कमी की वजह से। तो इसीलिए बोला जा रहा है कि सिरचन मुँहजोर था, कामचोर नहीं। वो काम करता था, दिल से काम करता था, बस काम के बदले वो मजदूरी नहीं लेता था, पेट भर खाना खाता था। और पेट भर खाना खिलाओ, खाने में कमी नहीं होना चाहिए, खाने में चिकनाई की कमी नहीं होनी चाहिए। अगर खाने में कमी हो गई तो आधा अधूरा छोड़कर भाग जाएगा, फिर वापस नहीं आएगा। मोथी घास और पटेर की रंगीन शीतल पाटी, बांस तिल्लियों की झिलमिलाती चीक, ये याद रखिएगा। मोथी घास और पटेर की रंगीन शीतल पाटी, बांस तिल्लियों की झिलमिलाती चीक, सतरंगे डोर के मोढ़े, भूसी चुन्नी रख, रखने के लिए मूज की रस्सी के बड़े बड़े जाले, हलवाहों के लिए ताल के सूखे पत्तों की छतरी, टोपी तथा इसी तरह के बहुत से काम हैं जिन्हें सिरचन के सिवा गाँव में और कोई नहीं जानता था। ये सारे काम जो है ना सिरचन के अलावा और कोई नहीं जानता था। यह दूसरी बात है कि अब गांव में ऐसे कामों को बेकाम का काम समझते हैं लोग। बेकाम का काम किसकी मजदूरी में अनाज या पैसे देने की कोई ज़रूरत नहीं, पेट भर खिला दो, काम पूरा होने पर एक आध पुराना दुराना कपड़ा देकर विदा करो, वह कुछ भी नहीं बोलेगा। ठीक है, अभी का बात दूसरा हो गया है, अभी के ज़माने में सच में ये सारा कुछ नहीं हो रहा है। अब कहाँ कोई शीतल पाटी या फिर चीक वगैरह क्या बोला जाता है, चटाई वगैरह हाथ से बुन रहा है। हाँ, अभी कुछ का देहाती जो एरिया है, गांव देहात, वहाँ पर बुना जा रहा है, लेकिन अभी सब कुछ डिजिटल हो गया है, सब कुछ ख़त्म हो गया है। लेकिन उस वक्त ये सब कुछ था और इन सब के बदले में उसको पैसा देने के बजाय खाना पिला, खाना खाना वगैरह खिला दो और क्या कर दो, पुराना पुराना कपड़ा वगैरह देकर विदा कर दो। वो चुपचाप जो है ना सिरचन लेकर चला जाता था, कुछ भी नहीं बोलेगा, ऐसी बात नहीं। सिरचन को बोल बुलाने वाले जानते हैं, सिरचन बात करने में भी कारीगर है। महाजन टोले के भज्जू महाजन की बेटी सिरचन की बात सुनकर तिलमिला उठी थी। ठहरो, मैं माँ से जाकर कहती हूँ, इतनी बड़ी बात, कब कुछ भी नहीं बोलेगा, ऐसी बात ऐसी बात नहीं है। सिरचन जो है ना कारीगरी के साथ साथ, सिरचन कारीगरी करता था, काम तो करता था, लेकिन उसके साथ साथ बात करने में भी बहुत बड़ा कारीगर था सिरचन। एक बार महाजन टोले की भज्जू महाजन की बेटी, महाजन टोले की भज्जू महाजन की बेटी थी, ठीक है, वो जो है ना भज्जू महाजन की बेटी सिरचन की बात सुनकर ना तिलमिला उठी थी। बड़ी बात है बिटिया, बड़े लोगों की बड़ी ही बात होती है, नहीं तो दो दो पटेर की पार्टियों का सिर्फ दो दो पटेर की पार्टियों का काम सिर्फ खसारी का सत्तू खिलाकर कौन करवाए भला, यह तुम्हारी माँ ही कर सकती है बाबूनी, सिरचन ने मुस्कुराकर जवाब दिया था। आप लोग समझ सकते हैं कि सिरचन क्या बोला था कि बड़ी बात है बिटिया, बड़े लोगों की बड़ी ही बात होती है, नहीं तो दो दो पटेर की पार्टियों का काम सिर्फ खसरी के सत्तू खिलाकर कोई करवाए भला। इसकी माँ जो है ना भजू महाजन, भजू महा, भजू महाजन, एक मिनट रुक जाइए, हाँ भजू महाजन की बेटी की जो माँ है वो अपने घर बुलाई थी सिरचन को और काम करवाई थी, कारीगरी का काम, और सिर्फ सत्तू पिलाई थी। किस चीज़ का सत्तू? तो खसारी का सत्तू पिलाकर सिर्फ काम करवाई थी। तो वही मौका मिला था क्योंकि महाजन टोले की भजू महाजन की बेटी मिल गई थी।
तो वही बोली थी कि बड़ी ब, वही बोला था सिरचन की बड़ी बात है बिटिया, बड़े लोगों की बड़ी बात, वरना कौन दो दो पटेर की पार्टियों का काम सिर्फ खसारी के सत्तू खिलाकर करवाता है, ये तुम्हारी माँ ही कर सकती है बबुनी, मुस्कुरा कर जवाब दिया था सिरचन। और ये बात सुनकर तिलमिला उठी थी भज्जू महाजन की लड़की। ठीक है, आगे देखिए, उस बार मेरी सबसे छोटी बहन की विदाई होने वाली थी। कौन बोल रहे हैं? फणीश्वरनाथ रेणु बोल रहे हैं कि उस बार मेरी सबसे छोटी बहन की विदाई होने वाली थी, पहली बार ससुराल जा रही थी। मानू के दूल्हे ने पहले ही बड़ी भाभी को खत लिखकर चेतावनी दे दी है, मानू के साथ मिठाई की पतीली ना आवे कोई बात नहीं, तीन जोड़ी फैशन चीक और पटेर की दो शीतल पाटी बिना आएगी मानू तो समझ लेना। मतलब कि याद रखिएगा, फणीश्वरनाथ रेणु की बहन रहती है कौन? मानू, नाम रहता है मानू। मानू भी इस चैप्टर का आप बोल सकते हैं अहम किरदार है, इम्पॉर्टेंट महत्वपूर्ण किरदार। मानू फणीश्वरनाथ यानी कि लेखक की बहन रहती है और उसकी विदाई होने वाली रहती है, लेकिन विदाई के समय मानू का जो दूल्हा रहता है ना, वो ससुराल से ही फ़ोन करके बोल दिया, बहुत पहले बोल दिया रहता है कि मानू की विदाई में, ठीक है, मिठाई की पतीली ना आवे कोई बात नहीं, मिठाई की पतीली नहीं आएगा तो कोई बात नहीं, लेकिन तीन जोड़ी फैशनेबल चीक और पटेर की दो शीतल पाटी। तीन जोड़ी क्या चाहिए? फैशनेबल चीक, ठीक है, और दो जोड़ी क्या चाहिए? दो शीतल पाटी, दो शीतल पाटी चाहिए। ये अगर इसके बिना आ गई मानू तो समझिए कि बहुत बुरा होगा। ये कौन बोल दिया था? मानू का दूल्हा, कि मानू की शादी में तीन चीक और दो शीतल पाटी चाहिए ही चाहिए किसी भी हाल में, और ये शीतल पाटी चीक सिरचन ही बनाता था। तो अब क्या हुआ, भाभी ने हंसकर कहा बैरंग वापस, इसलिए एक सप्ताह पहले से ही सिरचन को बुलाकर काम पर तैनात करवा दिया गया था। माँ ने देखा, माँ ने कहा देख सिरचन, इस बार नई धोती दूंगी, असली मोहर छाप वाली धोती, मन लगाकर ऐसा काम करो कि देखने वाले देख कर देखते ही रह जाए। मेरी माँ जो है ना, शीतल पाटी और चीक वगैरह बनाने के लिए एक सप्ताह पहले ही सिरचन को बुला दी थी और बोली थी कि देख सिरचन, इस बार मैं तुमको धोती दूंगी और वो भी नहीं तो मोहर छाप वाली एकदम असली, तुम मन लगाकर काम कर और ऐसा शीतल पाटी चीक बनाना कि देखने वाले देखकर देखते ही रह जाए। पान जैसी पतली छुरी से बांस की तिल्ली और कमानियों को चिकनाता हुआ सिरचन अपने काम में लग गया। काम में लग गया सिरचन, पूरा दिल से काम कर रहा था क्योंकि इसको छा मोहर छाप वाली धोती की बात हुई थी। फणीश्वरनाथ रेणु की जो माता जी हैं, माँ सिरचन को मोहर छाप वाली धोती देने वाली थी, तो इसलिए मन लगाकर काम कर रहा था। रंगीन सुतलियों में झब्बे डालकर वह चीक बुनने बैठा और डेढ़ हाथ की बुनाई देखकर ही लोग समझ गए कि इस बार एकदम नया फैशन की चीज़ बनने वाली है जो पहले कभी नहीं बनी। मझली भाभी से नहीं रहा गया, पर्दे की आड़ से बोली, पहले ऐसा जानती कि मोहर छाप वाली धोती देने से ही अच्छा अच्छी चीज़ बनती है तो भैया को खबर भेज देती। अब मझली भाभी थी, फणीश्वरनाथ रेणु की मझली भाभी, उनसे रहा नहीं गया, इतना अच्छा सिरचन बना रहा था ना चीक और शीतल पाटी कि देखकर मछली भाभी से रहा नहीं गया और पर्दे की आड़ से बोल पड़ी मछली भाभी कि पहले ऐसा मैं जानती कि मोहर छाप वाली धोती देने से इतनी अच्छी चीज़ बनती है तो मैं भी अपने भैया से बोल देती, वो मोहर छाप वाली धोती मेरे लिए भी बना देता। काम में व्यस्त सिरचन के कानों में बात पड़ गई। अब ये बात सुन लिया सिरचन, बोला मोहर छाप वाली धोती के साथ रेशम कुर्ता देने पर ऐसी चीज़ नहीं बनती बहुरिया। मानू दीदी काकी की सबसे छोटी बेटी है और मानू दीदी का दूल्हा अफसर आदमी है। मझली भाभी का मुंह लटक गया। मेरी चाची ने फुसफुसा कर कहा, किससे बात करती है बहू, मोहर छाप वाली धोती नहीं, मुंगिया लड्डू। बेटे की विदाई के समय रोज़ मिठाई जो खाने को मिलेगी देखती है ना। देखिए हुआ ये कि जैसे ही भाभी ये सारा बात बोली तो सिरचन सुन लिया था और वो बोला कि मोहर छाप वाली धोती के साथ रेशमी कुर्ता भी मिलता है ना तो भी मैं इतना मन लगाकर काम नहीं करता बहुरिया। सुन रही हो ना मेरी बात। मानू दीदी काकी की, यानी कि फणीश्वरनाथ रेणु की माँ की सबसे छोटी बेटी है और मानू दीदी का दूल्हा जो है ना अफसर आदमी है और इसीलिए मैं इतना मन लगाकर काम कर रहा हूँ। और ये सुनकर मछली भाभी की मुँह लटक गई। लेकिन मेरी चाची फणीश्वरनाथ फणीश्वरनाथ बोल रहे हैं कि मेरी चाची जो है ना वो फुसफुसा कर भाभी से कहीं, मछली भाभी से कि किससे बात करती है बहू, मोहर छाप वाली धोती नहीं मुंगिया लड्डू। बेटी की विदाई के समय हर रोज़ जो मुंगिया लड्डू खाने को मिलेंगे ना, इसीलिए सिरचन काम कर रहा है मन लगाकर। दूसरे दिन चिक की पहली पाती में सात सात तारे जगमगा उठे, सात रंग के। चिक की पहली पाती में सात तारे जगमगा उठे थे, सात तारा बनाया था सिरचन सात रंग के, सतभैया तारा। सिरचन जब काम में मग्न रहता है तो उसकी जीभ जरा बाहर निकल आती है ओठ पर। सिरचन जब काम कर रहा होता है ना तो उसकी जीभ होंठ पर थोड़ा बाहर निकल आती है। अपने काम में मग्न सिरचन को खाने पीने की सुधि नहीं रहती। जब ये काम में मग्न हो जाता था सिरचन तो खाने पीने की सुधि नहीं रहती, खाने पीने का उसको याद नहीं रहता था, काम में मग्न तो मग्न, ठीक है। चीक में सुतली के फंदे डालकर उसने पास पड़े सूप पर निगाह डाली, चिवड़ा और गुड़ का एक सूखा ढेला। मैंने लक्ष्य किया, सिरचन की नाक के पास दो रेखाएं उभर आई। दौड़कर माँ के पास गया, माँ आज सिरचन को कलेवा किसने दिया है, सिर्फ चिवड़ा और गुड़? माँ रसोई घर के अंदर पकवान आदि बनाने में व्यस्त थी। बोली, मैं अकेले कहाँ कहाँ क्या क्या देखूँ, अरे मंझली सिरचन को बूंदिया क्यों क्यों नहीं दे देती। ठीक है, देखिए सिरचन जो है ना ये सारा मतलब चीक वगैरह बना रहा था, शीतल पाटी काम में मग्न था और उसके बगल में सूप में चिवड़ा और गुड़ रखा हुआ था, गुड़ यानी कि मीठा खाने के लिए। ये देखकर मैं यानी कि फणीश्वरनाथ रेणु बोल रहे हैं कि मैं घबरा गया क्योंकि इतना मन लगाकर मगन होकर काम कर रहा है और सिर्फ चिवड़ा और गुड़ देखकर गुस्सा हो जाएगा सिरचन, इसीलिए मैं दौड़ कर गया अपनी माँ के पास और बोला कि अरे सिरचन को कौन चिवड़ा और गुड़ दे दिया है।
उसको देख लेगा तो वो गुस्सा हो जाएगा, काम छोड़कर भाग जाएगा। कौन दे दिया, अच्छा सामान दो, खाने पीने के लिए अच्छा दो उसको। तो माँ बोली मेरी कि अब मैं कहाँ कहाँ क्या क्या देखूँ। अरे मंझली, यानी कि मंझली भाभी को बुलाई और बोली कि सिरचन को जाओ जरा बूंदिया दे दो, ठीक है। बूंदिया मैं नहीं खाता काकी। कौन बोल दिया ये बात? सिरचन सुन लिया और बोला कि बूंदिया मैं नहीं खाता काकी। सिरचन के मुंह में चिवड़ा भरा हुआ था, यानी कि सिरचन जो है ना चिवड़ा खा रहा था और खाते हुए बोला कि मैं बूंदिया नहीं खाता। गुड़ का ढेला सूप में एक किनारे पड़ा रहा अछूता, मतलब गुड़ नहीं, मीठा नहीं खा रहा था सिरचन, तो चिवड़ा ही खा रहा था। माँ की बोली सुनते ही मंझली भाभी की भौहें तन गई, मुट्ठी भर बूंदिया सूप में फेंक कर चली आई। जब माँ, मेरी माँ मंझली भाभी से बोली कि जाओ सिरचन के सूप में थोड़ी बूंदिया दे आओ, तो मंझली भाभी की भौहें तन गई कि हैं काम करने आया है उसको बूंदिया दिया जाएगा, इतना रिस्पेक्ट। जाकर एक मोटी बूंदिया सूप में फेंक कर चली आई, ठीक है। सिरचन ने पानी पी कर कहा, मंझली बहुरानी अपने मैके से आई हुई मिठाई भी इसी तरह हाथ खोल कर बांटती है क्या? ये बात सिरचन को बुरी लगी। अब किसी को भी खाना दिया जाएगा अच्छा से देना चाहिए, मेहमान है तो अच्छा से देना चाहिए, तो जाकर बूंदिया सूप में फेंक कर चली आई। तो ये बात बुरा लगा सिरचन को, बोला कि मंझली बहुरानी अपने मैके से आई हुई मिठाई भी इसी तरह हाथ खोल कर बांटती हैं क्या? बस मंझली भाभी अपने कमरे में बैठकर रोने लगी। चाची ने माँ के पास जाकर कहा, मेरी चाची ने माँ के पास जाकर कहा, छोट जाति के आदमी का मुंह भी छोटा होता है, मुंह लगाने से सिर पर चढ़ेगा ही, किसी की नैहर ससुराल की बात क्यों करेगा वह। मंझली भाभी माँ की दुलारी बहू है। मंझली भाभी जो है ना मेरी माँ की दुलारी बहू है, मेरी मतलब मुझको लेखक समझ लिए कुछ देर के लिए, मेरी मतलब फणीश्वरनाथ की, तो मेरी माँ की मंझली भाभी दुलारी बहू है। माँ तमक कर बाहर आई, सिरचन तुम काम करने आए हो, अपना काम करो, बहुए से बदकुट्टी करने की क्या ज़रूरत, किस चीज़ की ज़रूरत हो मुझसे कहो, किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो मुझसे कहो। सिरचन का मुंह लाल हो गया, उसने कोई जवाब नहीं दिया। बांस में टंगे हुए अधूरे चीख में फंदे डालने लगा। मानू पान सजाकर बाहर बैठक खाने में भेज रही थी। चुपके से एक पान का बीड़ा सिरचन को देती हुई बोली, इधर उधर देखकर सिरचन, दादा काम काज का घर, पांच तरह के लोग पांच किस्म की बात करेंगे, तुम किसी की बात पर कान मत दो। ठीक है, मानू दीदी जो थी जिनका शादी होने वाला था वो चारों तरफ पान बांट रही थी, तो उसी में से एक पान जो है ना सिरचन को लाकर धीरे से दे दी और बोली कि सिरचन दादा काम काज पर ध्यान दीजिए, इधर उधर की बातों पर ध्यान नहीं दीजिए, शादी का घर है, पांच तरह के लोग पांच किस्म की बात करेंगे। सिरचन ने मुस्कुरा कर पान का बीड़ा मुंह में ले लिया। चाची अपने कमरे से निकल रही थी, सिरचन को पान खाते देखकर अवाक हो गई। अब मेरी चाची अपने कमरे से बाहर निकल रही थी और जैसे ही देखी कि सिरचन पान खा रहा है तो मतलब वो फिर से गुस्सा हो गई, ये मेहमान है और उसके बाद से पान खा रहा है। सिरचन ने चाची को अपने ओर अच अचरज से घूरते देखकर कहा, छोटी चाची जरा अपनी डिबिया का गमकौआ जर्दा तो खिलाना, बहुत दिन हुए हैं। सिरचन, अब वो भड़क गई थी चाची सिरचन को पान खाता हुआ देखकर, अब भड़क गई थी, उस पर से और भड़का दिया सिरचन से चाची को, बोला कि अरे छोटी चाची जरा अपनी डिबिया का गमकौआ जर्दा तो खिलाना, बहुत दिन हो गए हैं। चाची कई कारणों से जली भुनी रहती थी, कई कारण थे, भड़क गई रही, पहले से भड़की हुई थी, जली भुनी रहती थी। अब सिरचन से तो और भी ज़्यादा गुस्सा उतारने का ऐसा मौका फिर नहीं मिल सकता था छोटी चाची को। अब झनकती हुई बोली, मसखरी करता है, तुम्हारी बढ़ी हुई जीभ में आग लगे, घर में भी पान और गमकौआ जर्दा खाते हो, चटोर कहीं के। अब मेरा कलेजा धड़क उठा, मेरा कलेजा मतलब फणीश्वर नाथ रेणु का कलेजा धड़क उठा कि अब पता नहीं क्या हो जाएगा, इतना खतरनाक बात बोल दी छोटी चाची सिरचन को, अब पता नहीं क्या होगा। बस सिरचन की उंगलियों में सुतली के फंदे पड़ गए मानो। कुछ देर तक वह चुपचाप बैठा पान के मुंह में घुलाता रहा और फिर अचानक उठकर पिछवाड़े थूक आया। अपनी छुरी हंसिया वगैरह समेट संभाल कर झोले में रखा और टंगी हुई अधूरी चीक पर एक निगाह डाली और हनहनाता हुआ आंगन से बाहर निकल गया। उसके बाद से क्या गुस्सा आ गया। अब इस तरह किसी कोई आपके घर काम करने के लिए आया, इतना मेहनत कर रहा है, अब उसको इस तरह से बोल दिया जाएगा कि थी झनकती हुई मतलब बोल दी उसकी छोटी चाची, झनकते हुए कोई बोल देगा कि मस्खरी करता है, तुम्हारी बड़ी हुई जीभ में आग लगे, घर में भी पान और गमकौआ ज़्यादा खाते हो, चटोर कहीं के। चटोर कह देना, जीभ में आग लगने के लिए कह देना, कोई आपके घर काम करने के लिए आया तो ये बहुत मतलब बेइज्जती की बात है। अब ये बात सुनकर बेचारा सिरचन जो है ना वो क्या किया, पान खा रहा था, थोड़ा देर घुलाते रहा और फिर घर के पीछे जाकर थूक कर आकर जितना भी हंसिया वगैरह छुरी वगैरह रखा था सब उठाकर संभाल संभाल कर और घर जो अधूरा चीक बना कर रखा था उसके तरफ एक तरफ मतलब अधूरे चीक के तरफ देख कर और फिर चलते बना, मतलब हनहनाता हुआ बोलते हुए कुछ कुछ आंगन से बाहर निकल गया। चाची बड़बड़ाई, अरे बाप रे बाप, इतनी तेजी, कोई मुफ्त में तो काम नहीं करता, आठ रुपए में मोहर छाप वाली धोती आती है, इस मुझौसे के न मुंह में लगाम है न आँख में शील, पैसा खर्च करने पर सैकड़ों चीकें मिलेंगी, बांतर टोली की औरतें सिर पर गट्ठर लेकर गली गली मारी फिरती हैं। अब इस तरह चाची जब देखी चाची की अरे गुस्सा होकर चला गया चीख का अधूरा छोड़कर, तो बोलने लगी कि कोई मुफ्त में तो काम नहीं करता, आठ रुपये में मोहर छाप वाली धोती आती है, इस मुँह झौंसे के ना मुँह में लगाम है ना आँख में सील। अब बोलने लगी तो अब कोई भी गुस्सा हो जाएगा। चला गया बेचारा सिरचन। मानू नहीं बोली, मानू चुपचाप देख रही थी, चुपचाप अधूरी चीख को देखती रही। सात तारे मंद पड़ गए थे, सात तारे उसी तरह मंद पड़े हुए थे। माँ बोली, जाने दो बेटी जी, छोटा मत कर मानू, मेले से खरीद कर भेज दूंगी। देखिए अब बेचारा तो सिरचन बहुत ज़्यादा गुस्सा होकर चला गया था, अब दोबारा आने वाला वो नहीं था, क्योंकि एक बार जब सिरचन गुस्सा हो जाता है ना, काम छोड़कर चला जाता है, दोबारा नहीं आता है। मानू को याद आई, विवाह में सिरचन के हाथ ही शीतल पाटी दी थी माँ ने। ससुराल वालों ने न जाने कितनी बार खोल कर दिखाया था पटना और कलकत्ता के मेहमानों को। वह उठकर बड़ी भाभी के कमरे में चली गई। मैं सिरचन को मनाने गया। कौन? मैं मतलब कि फणीश्वर नाथ रेणु। मैं सिरचन को मनाने गया, देखा एक फटी हुई शीतल पाटी पर लेट कर वह कुछ सोच रहा है। मुझे देखते ही बोला, बबुआ जी अब नहीं, कान पकड़ता हूँ, अब नहीं। मोहर छाप वाली धोती लेकर क्या करूँगा, कौन पहनेगा? ससुरी खुद मरी, बेटे बेटियों को भी ले गई अपने साथ। बबुआ जी मेरे घर वाली जिंदा रहती तो मैं ऐसी दुर्दशा भोगता। यह शीतल पाटी उसी की बनी हुई है, इस शीतल पाटी को छू कर कहता हूँ अब यह काम नहीं करूँगा।
गांव भर में तुम्हारी हवेली में मेरी कदर होती थी, अब क्या? मैं चुपचाप लौट आया, समझ गया कलाकार के दिल में ठेस लगी है, वह नहीं आ सकता है। ये कौन बोला? सिरचन बोला। जब मैं गया, यानी कि फणीश्वरनाथ रेणु, मैं अभी अब हम हमको क्या समझ लीजिए, फणीश्वरनाथ रेणु आप लोग समझ लीजिए, ठीक है। तो जब मैं गया सिरचन को मनाने के लिए तो सिरचन क्या बोला कि अब नहीं, कान पकड़ता हूँ बबुआ जी, अब नहीं, मोहर छाप वाली धोती लेकर क्या करूँगा, कौन पहनेगा। ससुरी खुद मरी। ससुरी किसको बोल रहे हैं? अपने बीवी को सिरचन बोल रहे हैं कि ससुरी खुद मरी और बेटे बेटियों को भी साथ लेकर गई, ठीक है। ये जो शीतल पाटी है जिस पर मैं लेटा हूँ, यानी कि चटाई जिस पर मैं लेटा हूँ, ये उसी की बनाई हुई है, यानी कि मेरी बीवी की ही बनाई हुई है। इसे छू कर मैं कहता हूँ कि अब मैं यह काम नहीं करूँगा, यानी कि शीत शीत और चीक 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 और शीतल पाटी का ये जो बनाने का काम, कारीगरी का काम है, अब मैं इसको छोड़ देता हूँ, अब मैं इसको नहीं करूँगा। गांव भर में तुम्हारी ही हवेली से मुझे इज्जत मिलती थी, लेकिन आज तुम्हारे ही हवेली से मुझे बेइज्जत कर दिया गया, ठीक है। अब क्या, अब क्या, मैं चुपचाप लौट आया। कौन बोल रहा है? फणीश्वरनाथ रेणु। अब क्या, मैं चुपचाप लौट आया, समझ गया कलाकार के दिल में ठेस लगी है, वह नहीं आ सकता है। कलाकार, कलाकार कौन था? सिरचन। अब उसके दिल पर ठेस लग गई थी। अब इतना ज़्यादा कोई बेइज्जती कर देगा, मुँह झौसा चटोर कोई बोल देगा किसी को, तो उसको तो बहुत दर्द होगा ही, ठेस लगेगा ही दिल पर। ठेस लग गया था सिरचन को, वापस आ गया था, अब दोबारा काम करने वाला वो नहीं था। बड़ी भाभी अधूरी चीक में रंगीन छीट का झालर लगाने लगी, यह भी बेजा नहीं दिखाई पड़ता। क्यों मानू? मानू कुछ नहीं बोली बेचारी, किंतु मैं चुप नहीं रह सका। चाची और मंझली भाभी की नज़र न लग जाए इसमें भी। मानू को ससुराल पहुंचाने में ही जा रहा था। स्टेशन पर सामान मिलाते समय देखा मानू बड़े जतन से अधूरी चीक को मोड़ कर लिए जा रही है अपने साथ। स्टेशन पर मैं यानी कि फणीश्वरनाथ रेणु अपनी बहन यानी कि मानू को छोड़ने के लिए जा रहा था, तो मैं देखा कि मानू जो है ना बड़ी जतन से जो अधूरा चीक, अधूरे चीक को जो छोड़कर सिरचन चला आया था गुस्सा होकर, उसी चीक को बड़ी जतन से मोड़ मारकर अपने साथ रख रही है लेकर जाने के लिए। मन ही मन सिरचन पर गुस्सा आया, मन ही पर, मन ही मन मुझको सिरचन पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आया कि काश वो ये बना देता, बेचारी मेरी बहन कितनी जतन के साथ मतलब उसको मोड़ मार कर रख रही है। चाची के सुर में सुर मिलाकर कोसने को जी हुआ, कामचोर चटोर। मतलब मुझे लगा कि मैं भी जो है ना सिरचन को बहुत ज़्यादा बोलूँ, कामचोर चटोर वगैरह। गाड़ी आई, सामान चढ़ाकर मैं दरवाज़ा बंद कर रहा था कि प्लेटफॉर्म पर दौड़ते हुए सिरचन पर नज़र पड़ी। बबुआ जी, उसने दरवाजे के पास आकर पुकारा। जैसे ही गाड़ी आई और सामान चढ़ाकर मैं दरवाज़ा बंद कर ही रहा था, मैं यानी कि फणीश्वरनाथ रेणु लेखक, मैं जैसे ही दरवाज़ा बंद कर रहा था तैसे ही प्लेटफॉर्म पर दौड़ते हुए सिरचन पर नज़र पड़ी।
बबुआ जी, उसने दरवाजे के पास आकर कहा। कौन कहा? सिरचन आया था। क्या है? मैंने खिड़की से गर्दन निकालकर झिड़की के स्वर में कहा। यानी कि मैं फणीश्वरनाथ रेणु लेखक बोल रहे हैं कि मैंने क्या किया, खिड़की से गर्दन निकालकर झिड़क कर कहा कि क्या है। सिरचन ने पीठ पर लदे हुए बोझ को उतारकर मेरी ओर देखा। दौड़ता आया हूँ, दरवाज़ा खोलिए, मानू दीदी कहाँ है, एक बार देखूँ। सिरचन बोला कि मैं दौड़ता हुआ आया हूँ, दरवाज़ा खोलिए, मानू दीदी कहाँ है, उनको ज़रा मैं देखूँ। मैंने दरवाज़ा खोल दिया, यानी कि लेखक दरवाज़ा खोल दिए। सिरचन दादा, मानू इतनी ही बोल सकी। मानू क्या बोली, सिरचन दादा आप, और इतना ही बोलकर चुप हो गई। खिड़की के पास खड़े होकर सिरचन ने हकलाते हुए कहा, यह मेरी ओर से है, सब चीज़ें हैं दीदी, शीतल पाटी चीक और एक जुड़ी आसनी कुश की गाड़ी चल पड़ी। ठीक है, वो जो है ना बोरा में क्या लेकर आया था, आप बोल सकते हैं सिरचन, वो शीतल पाटी चीक और जो भी था आसनी कुश सब कुछ जो है ना बनाकर और लेकर आया था, वही दे दिया मानू दीदी को। मानू दीदी ये लो मेरी तरफ से आपके लिए, इसमें सब कुछ है, ठीक है, चीक भी है, शीतल पाटी भी है, सब कुछ है। मानू मोहर छाप वाली धोती का दाम निकाल कर देने लगी। सिरचन ने जीभ को दांत से काट कर दोनों हाथ जोड़ लिए। ठीक है, मानू जो है ना ये देखकर बहुत ज़्यादा भावुक हो गई कि देखो इतना सिरचन के दिल पर ठेस लगा है, ठेस लगा, उसके बावजूद भी ये मेरे लिए सिरचन जो है ना शीतल पाटी चीक वगैरह बनाकर और आखिर में लाकर मुझको दे ही दिया। ठीक है, अब बेचारी मानू को सिरचन पर मोह लगने लगा और क्या कि वो मोहर छाप वाली धोती का पैसा निकाल कर जो आठ रुपये का मिलता था निकाल कर देने ही लगी, तब तक सिरचन जो है ना जीभ को दांत से काट कर कहा, जीभ को दांत से काट लिया और बोल और दोनों हाथ जोड़ दिया कि नहीं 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 मुझको नहीं चाहिए। मानू फूट फूट कर रो रही थी। मैं बंडल को खोल कर देखने लगा। ऐसी कारीगरी, ऐसी बारीकी, रंगीन सुतलियों के फंदों का ऐसा काम पहली बार देख रहा था मैं। यानी कि लेखक बोल रहे हैं कि मैं बंडल को जो आप बोल सकते हैं थैला लेकर आया था, बोरा वगैरह रख कर ये सारा सामान वो खोल कर देखने लगा। ऐसी कारीगरी थी ना, ऐसी बारीकी से काम किया गया था कि ऐसी कारीगरी मैं पहली बार देखा था। ठीक है, और जो सिरचन है ना वो हाथ जोड़ लिया कि नहीं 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 मुझको पैसा नहीं चाहिए, ना ही मुझको मोहर छाप वाली धोती चाहिए, बस आज के बाद से मैं ये काम छोड़ता हूँ, नहीं चाहिए अब कुछ भी, और चला गया। ठीक है, तो यहीं पर हो जाता है आप लोगों का ये कहानी कंप्लीट। और सिरचन मानू दीदी को वो सारा शीतल पाटी चीक वगैरह दे देता है। I hope आप लोगों को पूरी कहानी समझ में आई होगी। कैसा लगा आप लोगों को कहानी कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। और इसी के साथ साथ पूरी कहानी आप लोग समझ गए और इस कहानी में जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है हर एक पॉइंट आप लोग समझ गए, एक भी पॉइंट नहीं छूटा। अब इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन आएगा आप लोग हंड्रेड परसेंट करेक्ट बना कर आइएगा। ठीक है, कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा, ताकि जब भी, ताकि अगले वीडियो में मैं उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूं और उसके साथ साथ वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे जितना ज़्यादा हो सके। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर करें। कहानी कैसा लगा, अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करें, लाइक करके ही जाए और उसके साथ साथ अपने दोस्तों तक भी शेयर करें। आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं चारों तरफ शेयर कर दें। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।